हेलो गाइस, कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए एक एम्पलीफायर लेकर आया हूं जो कि दोस्तों बूस्टर एम्पलीफायर है, जो कि दोस्तों स्टूडियो मेकर कंपनी की तरफ से आती है, जो कि दोस्तों 1200 Watts Ki Amplifier है। तो दोस्तों आपको मैं इस एम्पलीफायर की फुल इन्फॉर्मेशन दूंगा, बताऊंगा दोस्तों कि आप इस एम्पलीफायर पे कितने टॉप मतलब कितने Watts के स्पीकर लगा के चला सकते हैं इस एम्पलीफायर पे। और दोस्तों इस एम्पलीफायर पे आप Bass नहीं चला सकते हैं क्योंकि दोस्तों ये हमारी बूस्टर एम्पलीफायर है। दोस्तों बूस्टर एम्पलीफायर पे आप चलाने के क्या चला सकते हैं, लेकिन दोस्तों आपको वो क्वालिटी नहीं मिल पाएगी इस एम्पलीफायर पे। इसीलिए दोस्तों मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ कि दोस्तों आप इस एम्पलीफायर पे Bass चलाएं। आप इस एम्पलीफायर पे दोस्तों टॉप चला सकते हैं, बहुत ही अच्छा आपको रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा। आप दोस्तों इस पर Bass ना ही चलाएँ तो बेटर रहेगा। तो दोस्तों आज मैं आपको इस एम्पलीफायर की फुल इन्फॉर्मेशन दूंगा, बताऊंगा दोस्तों कि इस एम्पलीफायर की क्या स्पेसिफिकेशंस है एंड दोस्तों क्या इसका प्राइस पड़ने वाला है। तो दोस्तों आइए बिना स्किप किए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहले आपको दिखा देता हूं इस एम्पलीफायर का फ्रंट लुक, फिर दोस्तों आपको बताऊंगा कि दोस्तों आप इस एम्पलीफायर पे कितने Watts के स्पीकर लगा के चला सकते हैं। तो दोस्तों आपको यहाँ पे स्टूडियो मेकर कंपनी का लोगो देखने को मिल जाएगा, जो कि दोस्तों स्टूडियो मेकर कंपनी की दोस्तों ये हमारी एम्पलीफायर है। और दोस्तों आपको प्रो 1200 देखने को मिल जाएगा, जो कि दोस्तों ये हमारी 1200 Watts Ki Amplifier है, जो कि दोस्तों ये मॉडल नंबर है प्रो 1200। एंड दोस्तों आपको यहाँ पे प्रोफेशनल dj amplifier लिखा मिल जाएगा, मेंशन किया गया है, जो कि दोस्तों ये प्रोफेशनल एम्पलीफायर है एंड दोस्तों डीजे के लिए यूज़ की जाती है ये एम्पलीफायर। और दोस्तों आपको यहाँ पे तीन वॉल्यूम्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि दोस्तों एक Bass का दिया गया है एंड दोस्तों एक मिड का है एंड दोस्तों आपको एक Treble का वॉल्यूम दिया गया है, जो कि दोस्तों तीनों प्रकार के वॉल्यूम्स दिए गए हैं। एंड दोस्तों आपको यहाँ पे कुछ स्विच देखने को मिल जाते हैं, जो कि दोस्तों एक हॉर्न एंड स्पीकर मोड का दिया गया है। आप दोस्तों इस एम्पलीफायर को हॉर्न मोड पे भी चला सकते हैं एंड दोस्तों आप स्पीकर मोड पे भी चला सकते हैं। एंड दोस्तों आपको यहाँ पे एक हाई फिल्टर का भी बटन दिया गया है, जो कि दोस्तों आप इसको हाई फिल्टर पे भी चला सकते हैं इस एम्पलीफायर पे। दोस्तों आपको यहाँ पे एक इनपुट का भी स्विच देखने को मिल जाता है, जो कि दोस्तों ये सेंसिटिविटी के रूप में यूज़ किया गया है, जो कि दोस्तों एक वन वोल्टेज लिखा है। और दोस्तों नीचे आपको 200 एम वोल्टेज लिखा मिल जाएगा, जो कि दोस्तों मिनी वोल्टेज दिया गया है 200। और दोस्तों आपको यहाँ पे एक मास्टर वॉल्यूम देखने को मिल जाती है, जो कि दोस्तों बहुत ही अच्छी स्मूथली चलती है, जो कि दोस्तों सभी एम्पलीफायरों में अवेलेबल होती है। एंड दोस्तों आपको ऊपर आउटपुट लेवल इंडिकेटर बल्ब्स देखने को मिल जाते हैं। इसका मतलब ये होता है दोस्तों आप जितनी आवाज़ खोलेंगे उतना ही हमारे आउटपुट लेवल इंडिकेटर ब्लिंक करेंगे, ज़्यादा ऊपर हाइट तक जाएंगे। और दोस्तों आपको यहाँ पे एक पावर का इंडिकेटर बल्ब देखने को मिल जाता है और दोस्तों एक टेम्परेचर का दिया गया है एंड दोस्तों एक ओवरलोड का बल्ब दिया गया है, जो कि दोस्तों रेड कलर का है ओवरलोड का।
जब दोस्तों हमारा एम्पलीफायर पावर ऑन होगा तो दोस्तों हमारा ग्रीन वाला बल्ब जलेगा। और दोस्तों जब हमारा एम्पलीफायर गर्म हो जाएगा, हीट हो जाएगा, तब दोस्तों हमारा टेम्प मतलब दोस्तों येलो वाला बल्ब जलेगा। और दोस्तों जब हमारा एम्पलीफायर ओवरलोड में चला जाएगा तो दोस्तों आपका रेड वाला बल्ब जलेगा, ओवरलोड वाला। एंड और दोस्तों आपको यहाँ पे एक ऑन ऑफ का स्विच देखने को मिल जाता है, जो कि दोस्तों सभी एम्पलीफायरों में अवेलेबल होता है ऑन ऑफ का स्विच। और दोस्तों आपको यहाँ पे एम्पलीफायर ऑन लिखा हुआ है। जब दोस्तों हमारा एम्पलीफायर पावर ऑन होगा तो दोस्तों हमारा ऊपर वाला वाइट वाला बल्ब जलेगा। और, और दोस्तों नीचे दो रेड कलर के बल्ब दिए गए हैं, जो कि दोस्तों प्रोटेक्ट के दिए गए हैं। अब दोस्तों बता देते हैं इस एम्पलीफायर की आपको स्पेसिफिकेशंस के बारे में। अगर दोस्तों इस एम्पलीफायर की वाटेज की बात की जाए तो दोस्तों ये हमारा एम्पलीफायर 1200 वाटेज का है एंड दोस्तों बूस्टर एम्पलीफायर है। और दोस्तों इस एम्पलीफायर के फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स की बात की जाए तो दोस्तों आपको 30 हर्ट्ज से लेकर 18,000 हर्ट्ज देखने को मिल जाएगा इस एम्पलीफायर का फ्रिक्वेंसी। अगर दोस्तों इस एम्पलीफायर के स्पीकर आउटपुट की बात की जाए तो दोस्तों आपको स्पीकर चलाने के लिए 2 ओम का भी ऑप्शन दिया गया है एंड दोस्तों 8 ओम का ऑप्शन दिया गया है। 4 ओम का दोस्तों इस एम्पलीफायर में ऑप्शन नहीं दिया गया है। और दोस्तों Driver Unit चलाने के लिए आपको 70 वोल्टेज का ऑप्शन दिया गया है एंड दोस्तों 100 वाट्स का भी ऑप्शन दिया गया है। आप दोस्तों 70 एंड 100 वोल्टेज पे अपने Driver Unit Horn चला सकते हैं। एंड दोस्तों इसका वेट की बात की जाए तो दोस्तों आपको 27.6 केजी देखने को मिल जाएगा इस एम्पलीफायर का वज़न। अब दोस्तों आपको बता देते हैं कि आप इस एम्पलीफायर पे कितने टॉप चला सकते हैं एंड दोस्तों कितने वाटेज के स्पीकर लगा के चला सकते हैं इस एम्पलीफायर पे। जैसे कि दोस्तों ये हमारा 1200 Watts का एम्पलीफायर है तो दोस्तों स्पीकर चलाने के लिए 2 ओम का ऑप्शन दिया गया है हमारे एम्पलीफायर के अंदर और दोस्तों 8 ओम का ऑप्शन दिया गया है। तो दोस्तों आप 2 ओम पे भी 1200 वाटेज लोड डाल सकते हैं और दोस्तों आप 8 ओम पे भी 1200 वाटेज लोड डाल सकते हैं इस एम्पलीफायर पे। 2 ओम का मतलब ये होता है जैसे कि हमारे स्पीकर 4 होने चाहिए, वो भी दोस्तों हमारे चारों स्पीकर पैरेलल कनेक्शन में होने चाहिए। जैसे कि दोस्तों एक टॉप में हमारे 2 स्पीकर लगे होते हैं, वो भी दोस्तों हमारे दोनों स्पीकर पैरेलल कनेक्शन में होने चाहिए। और दोस्तों दूसरे टॉप में भी पैरेलल कनेक्शन होने चाहिए दोनों स्पीकरों के। और फिर दोस्तों हमारे दोनों टॉपों के वो भी दोस्तों पैरेलल में कनेक्शन होने चाहिए, तब दोस्तों हमारा 2 ओम इम्पीडेंस बनता है। तब दोस्तों आप 2 ओम पे 1200 वाट लोड डाल के चला सकते हैं इस एम्पलीफायर पे। और दोस्तों हमारे एम्पलीफायर के अंदर 8 ओम का ऑप्शन दिया गया है, जैसे कि दोस्तों 4 ओम का ऑप्शन नहीं दिया गया है हमारे एम्पलीफायर के अंदर। आप दोस्तों 8 ओम पे एक स्पीकर चला सकते हैं, जो कि दोस्तों एक हमारा स्पीकर होता है 8 ओम का। तो दोस्तों आप इसमें 1200 Watts तक एक स्पीकर चला सकते हैं 8 ओम पे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी हमारे स्पीकर में भी और दोस्तों एम्पलीफायर में भी। अच्छा आपको रिस्पॉन्स मिलेगा, बहुत ही अच्छा आपका स्पीकर बजेगा।
आप दोस्तों इसमें 15 इंच का स्पीकर लगाएं, बहुत ही अच्छा आपको रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर की प्राइस की कि मार्केट में दोस्तों इस एम्पलीफायर का क्या प्राइस पड़ेगा। तो दोस्तों अप्रोक्स मार्केट में आपको इस एम्पलीफायर का प्राइस 18 से बीस हज़ार रुपये पड़ेगा। आपको दोस्तों 18 से बीस हज़ार रुपये में ये एम्पलीफायर मिल जाएगा। दोस्तों प्राइस ऊपर नीचे हो सकता है क्योंकि दोस्तों हर एक मार्केट में प्राइस अलग अलग होता है। दोस्तों वहाँ पे आप लोग मैनेज कर लीजिएगा। तो दोस्तों मैंने आपको इस एम्पलीफायर की फुल इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में दी। अगर दोस्तों कोई भी चीज़ छूट गई हो तो दोस्तों आपको मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो दोस्तों आप वहां पे व्हाट्सअप कर सकते हैं, वहां पे दोस्तों मैं आपके प्रश्न का उत्तर दे दूंगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले ताकि दोस्तों जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद एंड वंदे मातरम।